मेरे प्रिय आत्मन, सहजयोग में आज कबीर साहब का एक पद लेने जा रहे हैं। कबीर साहब का जन्म तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में हुआ और पंद्रह सौ अठारह ईस्वी तक काशी और पूरे भारत में कबीर साहब अलख जगाते रहे। कहते हैं कबीर साहब, गगन मठ गैब निशान उड़े। सीधे साधना से अपनी बात शुरू करते हैं। जैसे मठों में देखते हो एक झंडा लहराता है, ऐसे ही कह रहे हैं कि मेरे गगन मठ में, गगन गुफा में, मेरे शून्य मंडल में गैब की ध्वजा फहरा रही है, परमात्मा की ध्वजा फहरा रही है, ओंकार की ध्वजा फहरा रही है। संत मत में चौदह मंडलों की बात कही गई है। उसमें जैसे पहले जो पांच चक्र हैं वे पांच मंडल हुए। मूलाधार चक्र है, स्वाधिष्ठान चक्र है, मणिपुर चक्र है, अनाहत चक्र है, विशुद्ध चक्र है, ये पांच चक्र हुए। छठे चक्र से वे मंडलों की बात, छठे मंडल से बात शुरू करते हैं। सहस्त्र दल कमल छठा मंडल है, सातवां त्रिकुटी है जहाँ जाकर के भीतर ओंकार का श्रवण होता है। आठवां दशम द्वार है जो आज्ञा चक्र है, जिसमें शिव नेत्र बिंदु है उस जिसको कहते हैं, तो उसको दशम द्वार कहते हैं। और फिर जो नौवां मंडल है उसको शून्य मंडल कहते हैं। वही गगन मठ है, वही गगन मंडल है। और उस शून्य मंडल को भंवर गुफा भी कहते हैं। फिर दसवां महाशून्य मंडल है जिसको सचखंड भी कहते हैं, जहाँ जाकर के समाधि लगती है। ग्यारहवां मंडल जो है वो सत्यलोक है, जहाँ जाकर अद्वैत घटित होता है, संबोधि घटित होती है। बारहवां मंडल अलख लोक है, जहाँ जाकर कैवल्य घटित होता है। तेरहवां मंडल अगम लोक है, जहाँ निर्वाण घटित होता है। और चौदहवां मंडल अकह लोक है, जहाँ जाकर के सहज का ज्ञान होता है। तो कहते हैं कबीर साहब, जो गगन मंडल है, जो शून्य लोक है, वहाँ जाकर के वो जो नवा मंडल संत मत के अनुसार है, वहाँ पर एक झंडा फहरा रहा है और वह गैब की ध्वजा है, वह ओंकार की ध्वजा है। कहते हैं कबीर साहब, गगन मठ गैब निशान उड़े। वह जो शून्य मंडल है, वह जो गगन मंडल है, वहाँ पर गैब की ध्वजा फहरा रही है, जिसके लिए धर्मदास कहते हैं, झरी लागे महलिया, वहाँ बारिश हो रही है उस महल में, और गगन घहराए, गगन गर्जना हो रही है। जो ओंकार का संगीत बज रहा है उसके लिए कह रहे हैं कि एक गर्जना हो रही है। और खन गरजे खन बिजुरी चमके, वहाँ न केवल संगीत की गूंज हो रही है बल्कि वहाँ प्रकाश भी है। और लहर उठे शोभा बरने न जाए, और बार बार एक लहर गई, दूसरी लहर आई, और उसकी शोभा, उसका सौंदर्य वर्णन नहीं किया जा सकता। और शून्य महल से अमृत बरसे, उस गगन मंडल में, उस गगन मठ में, उस शून्य लोक से अमृत बरस रहा है। और ये अमृत ओंकार का अमृत है, ओंकार का संगीत है, ओंकार का प्रकाश है। और प्रेम आनंद होई साध नहाए, और प्रेम से भरकर आनंदित होकर के उसके सुमिरन में जीते हुए संत आनंदित हो जाता है, उसमें स्नान कर रहा है उस अमृत में। कहते कबीर साहब, गगनमठ गैब निशान उड़े, वह कैसा है इसके बारे में सुनो। पलटू साहब क्या कहते हैं, देख रे गुरु गम मस्ताना, ऐ मस्ताने, वो गुरु के द्वारा जो गम में जो गगन मंडल है उसको तुम देखो। देख रे गुरु गम मस्ताना, जानेगा कोई साध सयाना। सब कोई नहीं जान सकता, कोई सुजान संत, कोई प्रज्ञावान संत जिसको एक दृष्टि मिली हुई है वही उसको देख सकता है। और जियते मरे सोई पहचाने, बाहर की ओर संसार की ओर मर जाओ और भीतर की ओर जी जाओ। बाहर संसार की ओर जिसकी इंद्रियां सो गई हैं और भीतर जिसकी इंद्रियां जाग गई हैं, बस वही उसको पहचान सकता है। जियते मरे सोई पहचाने और गैब नगर सहजे चढ़ी जाना। और वह जो गैब नगर है, वह जो गैब मंडल है, वह जो शून्य मंडल है, वह जो गैब लोक है, फिर सहज ही कोई प्रयास नहीं करना पड़ता, बस उसकी कृपा का प्रसाद जैसे बरस रहा हो और तुम सहज ही वहाँ गगन मंडल में ऊपर चढ़ जाते हो। तुरिया चढ़ी जब गर्जन लागे, और ये तुरियावस्था में ही हो सकता है। जागृत अवस्था है, सुषुप्ति है, स्वप्न है, तीनों के पार एक चौथी अवस्था है जिसको संतों ने तुरियावस्था कहा है, जहाँ हम ध्यान में जाते हैं, सुमिरन में जाते हैं, समाधि में जाते हैं। तुरिया चढ़ी जब गर्जन लागे, और जब वहाँ तुरियावस्था में पहुँचते हो, वहाँ नाद की गूंज हो रही है। और छवि देखत सुर भूप लजाना, और वहाँ जो सौंदर्य है उसको देख करके क्या कोई देवता, क्या कोई सूर, क्या कोई भूप, क्या कोई राजा इतना सुंदर होगा। और गुरु गोविंद मासूक मिले हैं, अद्भुत बात कह रहे हैं। कहते गुरु और गोविंद मासूका हैं, प्रेमिका की तरह हैं। और आशिक वह पलटू बौराना, पलटू साहब कहते हैं कि मैं गुरु और गोविंद का आशिक हूँ और बिल्कुल पागल हो गया हूँ उनके प्रेम में। कहते हैं कबीर साहब, चंद्रहार चंदवा जह टांगे, जैसे चंद्रहार टंगा हुआ, जैसे शामियाना, खूब सुंदर शामियाना भीतर टंगा हुआ है, जैसे बाहर का भी आकाश जब देखते हो तो एक विराट चंदोवा जैसे टंगा हुआ है, ऐसे भीतर का भी आकाश है, जहाँ देखोगे तो पाओगे कि विराट चंदोवा टंगा हुआ है। जिसके लिए जगजीवन साहब कहते हैं, मंदिर रहे कहूँ नहीं धावे, कहीं जाना नहीं है, कोई तीर्थ व्रत करने की ज़रूरत नहीं, कहीं पहाड़ों में कंदराओं में जाने की ज़रूरत नहीं है। और अजपा जपय आधारा, और कोई और जप करने की ज़रूरत नहीं, अजपा तो चल ही रहा है, वह ओंकार की धुन तो बज ही रही है। सांसों सांस, हर सांस के साथ ओंकार की धुन को सुनना, ओंकार की याद में जीना, इसी को संतों ने अजपा जप कहा है। तो इसी को आधार बना लो। और गगन मंडल मणि बरे देख छवि, उस गगन मंडल में, उस शून्य मंडल में प्रकाश है। दीपक तो नहीं दिखता मगर दीपक का जैसे प्रकाश दिखता है। वहाँ सूरज तो नहीं है मगर सूरज का प्रकाश है। वहाँ चांद तो नहीं है मगर चांद का प्रकाश है। उसी की ओर इशारा कर रहे हैं। गगन मंडल मणि देख छवि, जैसे मणि का प्रकाश फैला हुआ है। और सोहें सबते न्यारा, और उसकी उपमा किसी चीज़ से नहीं दे सकते। सूरज हो कि चांद हो कि दीपक हो कि मणि हो, वह एक अद्भुत प्रकाश फैला हुआ है जिसको देखकर एक अद्भुत शांति, एक अद्भुत आनंद होता है। कहते हैं कबीर साहब, और चंद्रहार चंदवा जहाँ टांगे और मुक्ता मानिक मढ़े, जैसे चंदवा टंगा हुआ है उसमें मुक्ता माणिक ये सब मढ़े हुए हैं, तो उसका सौंदर्य उपमा देने की कोशिश संतों ने ज़रूर की है, लेकिन सच कहो तो सभी उपमाओं के पार है। जो आंतरिक सौंदर्य है, जो निराकार का सौंदर्य है, वो सभी उपमाओं के पार है। कहते हैं कबीर साहब, महिमा तासु देख मन थिरकत, उसको देख करके जैसे मन थिरक जाता है, प्रफुल्लित हो जाता है, आनंदित हो जाता है, मस्त हो जाता है। महिमा तासु देख मन थिरकत, वो इतना सुंदर है कि उसको देख करके संत थिरक जाते हैं। इसको एक नए अंदाज में सुनो। सुन्न महल में उत्सव भारी, बड़ा भारी उत्सव चल रहा है भीतर, और अनहद बाजा बाजे, अनाहत नाद का संगीत वहां गूंज रहा है। और आत्म दीप जले दिन राती, तुम्हारी ही आत्मा का प्रकाश वहां फैला हुआ है। और महफिल गुरु नवाजे, और स्वयं गोविंद गुरु बनकर के वहां विराजमान है। ओशो सिद्धार्थ हरिरस भीगे, आनंद होत अपारा। वहां जब जाते हो तो राम रस से भीगते रहते हो, उस राम के अमृत का जो झरना बह रहा है उसमें स्नान करते हो और आनंद होत अपारा, अपूर्व आनंद वहाँ होता रहता है। और उस सुमिरन में जब जीते हो, ओंकार के सुमिरन में, और उस अंतर आकाश को जब देखते हो तो अद्भुत आनंद पैदा होता है। कहते हैं कबीर साहब, महिमा तासु देख मन थिर कर और रवि शशि जोत जरे। महिमा तासु देख मन थिर कर, मन को थिर करो वहां जाकर के।
और जैसे ही मन थिर हो जाता है, एक थिरकन पैदा हो जाती है, एक नृत्य पैदा हो जाता है, एक उत्सव पैदा हो जाता है। और रवि शशि ज्योत जरे, ये संतों का एक एक शब्द ध्यान देने लायक है। ऐसा नहीं कहते कि रवि शशि जरे, कह रहे हैं रवि शशि ज्योत जरे। सूर्य और चंद्रमा का वहाँ प्रकाश है। इसलिए कभी कभी भ्रम पैदा हो जाता है संतों की वाणी से कि वहाँ कोई सूरज दिखता है, कि वहाँ कोई चांद दिखता है। नहीं, सूरज चांद या दीपक वहाँ दिखता तो नहीं है, लेकिन उसका प्रकाश जरूर दिखता है। जिसके लिए कबीर साहब अन्यत्र कहते हैं, चंदा झलके यही घट माही, अंधी आखन सूझे नाही। इसी घट में चंद्रमा का प्रकाश फैला हुआ है, लेकिन जो लोग भीतर से अंधे हैं वे उसे देख नहीं पाते। और यही घट चंदा, यही घट सूर, यही घट गाजे अनहद तूर। इसी घट के भीतर, इसी अंतराकाश में, इसी गगन मंडल में चंद्रमा और सूर्य का प्रकाश है और अनाहत नाद जैसे वहां पर गूंज रहा है। और यही घट बाजे तबल निशान, जैसे तबला बज रहा है, एक संगीत छिड़ा हुआ है। और बहिरा शब्द सुने नहीं कान, लेकिन भीतर से जो बहरे हैं, और याद रखना बाहर से तो एक प्रतिशत से भी लोग कम बहरे हैं, लेकिन भीतर की दृष्टि से निन्यानवे प्रतिशत से ज़्यादा लोग बहरे हैं। उसी की ओर इशारा कर रहे हैं कि जो बहरा होता है वो इस ओंकार को नहीं सुन पाता। और मृगाहास कस्तूरी बास कहते हैं, जैसे मृग मरीचिका होती है, या यूँ समझो जैसे मृग होता है, हरिण होता है, उसकी नाभि में ही आ, कस्तूरी रहती है, लेकिन वो घास सूंघता फिरता है कि शायद गंध पता नहीं कहाँ से आ रही। ऐसे ही हम परमात्मा को बाहर खोजते हैं या आनंद को बाहर खोजते हैं, जबकि वो आनंद तो हमारे भीतर ही है। मृगा हास कस्तूरी बास, आप न खोजे खोजे घास। अपने भीतर जैसे हिरन नहीं खोजता उस कस्तूरी को, घास सूंघता फिरता है, ऐसे ही हमारी हालत है। वह आनंद हमारे भीतर है, वह प्रेम हमारे भीतर है, लेकिन उस आनंद और प्रेम को अपने भीतर हम नहीं खोजते, जा कर के बाहर खोजते हैं कहीं। कहते हैं कबीर साहब, कहें कबीर पिए जोई जन, जो परमात्मा का जन होगा, जो परमात्मा का भक्त होगा, वही बस उस अमृत को पी सकता है, उस आनंद और प्रेम में जी सकता है। जिसके लिए दादू साहब कहते हैं, दादू देखा दीदा। दादू साहब कहते हैं मैंने इन्हीं आंखों से देखा है, और सब कोई कहत सुनीदा। कहते हैं मैंने अनुभव किया है, लेकिन सब लोग सुनी सुनाई बात कहते हैं, वेद में पढ़कर, गीता में पढ़कर, कुरान में पढ़कर। अनहद नाद गगन गढ़ गरजा, तबरस खाया अमीदा। लेकिन ऐसे नहीं, उस गगन मंडल में, उस अंतरलोक में जब जाओगे, वहां जाकर के जब अनाहत नाद सुनोगे, तभी इस अमृत रस को तुम पी पाओगे। कहते हैं कबीर साहब।
कहें कबीर पिए जोई जन और माना फिरत मरे। उसका जो दास होगा, भक्त होगा, वह तो इस अमृत को पी सकता है। कहाँ पी सकता है? उस भीतर अंतर आकाश में, उस निराकार में जाकर पी सकता है। लेकिन माना फिरत मरे, जो अहंकारी होगा वो इधर उधर ऐसे ही मारा फिरता है, उसको इस अमृत फल का दर्शन नहीं होता। जिसके लिए बिहार के दरिया साहब कहते हैं, मोचे पाप सकल अघ मेटो, कहते मेरे सारे पाप दूर हो गए, टूटा गर्भ अहंकारा। मेरा जब अहंकार दूर हो गया, कर्तापन दूर हो गया, तो सारे कर्म बंध छूट गए। जागे ब्रह्म ज्योति भाव निर्मल, मेरे भीतर ब्रह्म की ज्योति जल रही है। और जागे ब्रह्म ज्योति भाव निर्मल बरखत अमृत धारा, और एक अमृत की धार बह रही है। तुम भी किसी कामिल मुर्शिद से जुड़ो, उससे नाम का भेद जानो, उस गगन मंडल में जाने का रहस्य जानो और उस गगन मंडल में जाकर के अमृत रस पियो। यही सहज योग है। हरिओम तत्सत।
आलेस।